आज हम जानेंगे कि जब साल में एक बार संवत्सरी का pratikraman कर लेते हैं तो फिर प्रतिदिन या रोज pratikraman करने की क्या ज़रूरत है। तो इसका जवाब ये है कि जैसे प्रतिदिन घर में दो बार झाड़ू निकाला जाता है, वैसे ही प्रतिदिन देवसीय और राह्य pratikraman किए जाते हैं। परंतु प्रतिदिन झाड़ू निकालने वाला जब दीपावली आती है तो विशेष रूप से साफ सफाई की जाती है। यदि दीपावली पर साफ सफाई करने की अपेक्षा से कोई प्रतिदिन झाड़ू नहीं निकाले तो घर में कचरे की क्या स्थिति होगी, कितना कचरा हो जाएगा और उसे वर्ष भर बाद साफ करने में कितनी कठिनाई आएगी। इसी प्रकार से संवत्सरिक pratikraman करने के विषय में भी समझना चाहिए। संवत्सरिक pratikraman के भरोसे देवसीय और राह्य pratikraman नहीं छोड़ा जा सकता है, क्योंकि साधक को प्रतिपल अप्रमत्त रहना चाहिए। इससे साधक की आराधक दशा बनी रहती है। यदि इस बीच में वो काल धर्म को प्राप्त हो जाए या उसकी मृत्यु हो जाए तो भी उसकी आराध आराधकता बनी रहती है। वर्ष भर के लिए अगर विराधना का प्रायश्चित छोड़ दिया जाए तो उन सब विराधनाओं का स्मरण रहना भी कठिन है और उसके प्रायश्चित आदि को करना भी कठिन है। जो जितना उच्च कोटि का साधक है उसे उतना ही सावधान रहने की आवश्यकता है। इसलिए देवसीय राह्य pratikraman के सिवाय भी जब जब साधक स्वाध्याय आदि करता है तब तब वो ज्ञान आदि विराधना की तत्काल आलोचना करता है और उसका मिच्छामि दुक्कड़म देता है। इसलिए जैसा जैसा विधान है उसके अनुसार सभी pratikraman करना योग्य है। अब जानते हैं कि pratikraman करते रहने से यदि आलोचना हो जाती है तो क्या पाप करते ही रहना चाहिए, क्या ऐसा सोचना ठीक है? तो इसका जवाब है कि ऐसा सोचना मूर्खतापूर्ण है, क्योंकि दवा लेने से रोग मिटता है तो जबरन रोग लगा दिया जाए ऐसा कौन बुद्धिमान सोचेगा। जो ऐसा सोचता है कि मेरे पास पाप की औषधि pratikraman है इसलिए मैं पाप करूँगा तो उस औषधि द्वारा पापों से मुक्त हो जाऊँगा, ऐसा सोचने वालों के मन में पाप के प्रति अरुचि है ही नहीं और पाप की अरुचि के बिना किया हुआ pratikraman सचमुच में pratikraman जैसा नहीं होता है। रोग से अरुचि होने पर व्यक्ति दवा लेता है, परंतु दवा है इसलिए रोग में रुचि हो, ये तो उल्टी बात है। ऐसे ही pratikraman के विषय में भी समझना चाहिए। दूसरी बात, pratikraman से अतिचार तक के दोषों का शुद्धिकरण होता है, न कि अनाचार का।
pratikraman समस्त पापों की दवा भी नहीं है। जो आराधना करते हुए स्खलना होती है उनसे निवृत्त होने के लिए pratikraman है। जिसे पाप छोड़ने का मन ही नहीं है वो कैसी आराधना करेगा? बिना आराधना के स्खलना भी कहाँ है? आराधना में अनभ्यास के कारण जो स्खलना होती है उसके प्रतिकार स्वरूप pratikraman है। मूल रूप से तो पाप को ही नहीं करना ही pratikraman है। आराधना की टूट फूट को जोड़ने का कार्य pratikraman करता है। जिसने पाप त्याग करके आराधना का निर्माण ही नहीं किया उसके लिए pratikraman कौन सी टूट फूट को ठीक करने वाला होगा? pratikraman के मूल में पाप की अरुचि ही प्रधान है, परंतु इसका आशय ये नहीं है कि जिसने व्रत ग्रहण नहीं किए उसे pratikraman नहीं करना चाहिए, क्योंकि श्रावक कुल में जन्म लेने वाला कुछ न कुछ आराधना करता ही है और pratikraman स्वाध्याय और भावना के अभ्यास रूप है ही। अब जानते हैं कि मिच्छामि दुक्कड़म कहने मात्र से या pratikraman करने से दोषों की विशुद्धि हो जाती है। तो इसका जवाब है कि दोषों के स्तर अनेक प्रकार के हैं। उन्हें चार प्रकार में विभाजित किया गया है। वे चार प्रकार है: अतिक्रम, व्यतिक्रम, अतिचार, अनाचार। इनमें से अतिचार तक के दोषों की शुद्धि के लिए आलोचना करना pratikraman का विधान है। अनाचार दोष के लिए अलग से प्रायश्चित का विधान है। जैसे मन और वचन से दोषों का सेवन होता है, वैसे ही मन और वचन द्वारा ही दोषों की विशुद्धि भी होती है। pratikraman का विधान छद्मस्थ आचार्यों की ओर से किया हुआ नहीं है, परंतु सर्वज्ञ tirthankar भगवंतों के द्वारा इसका विधान किया गया है। इसलिए हमें ये समझना चाहिए कि सर्वज्ञ निरर्थक विधान नहीं करते हैं। उन्होंने pratikraman से तथारूप शुद्धि को अपने ज्ञान में देखा तभी उसका विधान किया है। अब प्रश्न होता है कि क्या पश्चाताप से मन की शुद्धि होती है? तो इसकी इसका जवाब ये है कि मन की शुद्धि होती है, क्योंकि हम संसार में भी देखते हैं कि गलती करने वाला पश्चाताप पूर्वक अपनी गलती को स्वीकार कर लेता है तो प्राय उसे दंडित नहीं किया जाता है।
गलती।
ऐसा ही pratikraman के विषयों में भी हमें सोचना चाहिए। pratikraman करने वाला यदि मन के अंदर पश्चाताप पूर्वक pratikraman कर रहा है, परंतु वहाँ भी मन नहीं लगा तो भी वो pratikraman की क्रिया निरर्थक नहीं होगी। वो अंशतः भगवान की आज्ञा का पालन करता है। pratikraman करने के पूर्व भावोल्लास का अनुभव कर रहा हो तो उसकी क्रिया को हम बिल्कुल भाव शून्य नहीं कह सकते हैं। इसलिए प्रत्येक दृष्टि से pratikraman करना योग्य है।
अब जानते हैं कि pratikraman क्यों करना चाहिए या pratikraman की उपयोगिता क्यों है। तो pratikraman शब्द का अर्थ है पापों से पीछे हटना। मूल रूप से तो पाप नहीं करना ही pratikraman है। मनुष्य जब आराधना के लिए तत्पर होता है तो उसके जीवन में आराधना का अभ्यास न होने के कारण स्खलनाएं होना संभव है। उन स्खलनाओं के परिमार्जन के लिए pratikraman आवश्यक है। भगवान महावीर ने चतुर्विध संघ के लिए दोष हो या न हो तो भी दोनों काल pratikraman करने का विधान किया है। इसलिए आगमों में भगवान महावीर के धर्म के साथ सप्रतिक्रमण विशेषण दिया गया है। हम जो देवसीय राह्य pratikraman करते हैं वो आगमिक विधान के अनुसार है। कई pratikraman करना रूढ़ी मानते हैं, परंतु रूढ़ी किसे कहते हैं ये चिंतन करना होगा। जिस क्रिया का कोई प्रयोजन न हो और जो केवल गतानुगति से की जाती है उसे रूढ़ी कहते हैं। परंतु pratikraman तो सप्रयोजन किया जाता है, शासन के विधान के पालन रूप में है। जो pratikraman में उपयोग स्थिर नहीं रहता है, ऐसा बहाना बनाकर pratikraman नहीं करते हैं, वे जिन शासन के विधान का उल्लंघन करते हैं। वे भगवान की आज्ञा के विराधक है। उपयोग नहीं लगता या मन नहीं लगता है तो लगाने का प्रयत्न या प्रयास करना चाहिए। pratikraman के बाद भी सुधार नहीं आता हो तो सुधार लाने का प्रयत्न करना चाहिए, परंतु ये कारण बताकर कि प्रति कि मन नहीं लगता pratikraman को छोड़ नहीं देना चाहिए। कई कहते हैं कि रटे रटाए पाठ बोलने से क्या लाभ है, खरे मन से जो पश्चाताप हो वही pratikraman है, तो ये कथन भी उचित नहीं है। भाव को आधार देने के लिए कुछ न कुछ स्थूल क्रिया भी चाहिए। जैसे बिना डोर की पतंग गगन में उड़ान नहीं भर सकती, वैसे ही बिना आधार के भाव भी पकड़ में नहीं आ सकते हैं और वे ऊर्ध्वगामी नहीं हो सकते हैं। आजकल एक फैशन सा चला है कि हम तो भाव को ही प्रधानता देते हैं, इन जड़ क्रियाओं को नहीं देते। तो ऐसा कहने वाले भाव से तो प्राय वंचित है ही, परंतु द्रव्य क्रिया से भी वंचित रहते हैं। वे जिन शासन में अव्यवस्था पैदा करते हैं, भगवान की आज्ञा भंग करते हैं और अपने समय का दुरुपयोग करते हैं। तो इन सब बातों को देखते हुए pratikraman की क्रिया लाभप्रद है, भले ही वो रूढ़ी रूप में हो रही हो, परंतु वो परम पावनी क्रिया है।
जैसे कि pratikraman के निमित्त से सैलक राजश्री जागृत हुए और अप्रमत्त विहारी बन गए। यद्यप यदि वे नित्य प्रति pratikraman करते रहते तो संभव है कि उनके जीवन में इतना प्रमाद नहीं आता। इसलिए भावपूर्वक pratikraman अपनी आराधना के उत्थान में एक महान हेतु है। इसलिए मन में उल्लास भाव रखते हुए pratikraman की क्रिया दोनों समय करनी चाहिए। अब जानते हैं कि pratikraman टेप द्वारा या मोबाइल से सुन लेते हैं तो क्या हर्ज है, उसे याद करने में समय क्यों बर्बाद करें। तो इसका जवाब है कि ज्ञान और क्रिया की आराधना का कोई स्वरूप भी होता है। टेप से सुनना या मोबाइल से सुनना एक शोक जैसा है, वो आराधना का सही प्रकार नहीं है। याद करना समय बर्बाद करना नहीं है, क्योंकि याद करने से ज्ञान की आराधना का प्रकार बनता है। pratikraman याद करने वाला अपने ज्ञानावरणीय कर्मों का क्षयोपशम करता है और विनयपूर्वक ज्ञान को सीखता है, अन्य गुणों को भी अपने जीवन में विकसित करता है। pratikraman आदि याद करना अपने श्रम का सदुपयोग है। उससे ज्ञानावरणीय कर्म का क्षयोपशम तो होता ही है, परंतु साथ ही वीर्यांतराय दर्शनावरणीय मोहनीय कर्म का भी क्षयोपशम होता है। वो याद करते हुए अपनी वीर्य शक्ति का सदुपयोग करता है, इसलिए वीर्यांतराय कर्म का क्षयोपशम होता है। विनय बहुमान आदि ज्ञानाचार का वो पालन करता है, इसलिए ज्ञानावरणीय कर्म का भी वो क्षयोपशम करता है। ज्ञानावरणीय कर्म के साथ दर्शनावरणीय कर्म का क्षयोपशम तो जुड़ा हुआ है ही। जितनी देर वो pratikraman आदि को याद करता है, उतनी देर वो राग और द्वेष आदि कषायों की परिणति से मुक्त रहता है और वीतराग देव की वाणी में श्रद्धा को पुष्ट करता है। इस प्रकार वो दर्शन मोहनीय और चारित्र मोहनीय कर्म का भी क्षयोपशम करता है। जब pratikraman याद हो जाता है तो वो उसका अपना गुण बन जाता है, क्योंकि ज्ञान गुण आत्मा का निज गुण है। जिसने pratikraman याद किया उसने ज्ञान गुण में विशेषता पैदा की है, इसलिए वो उसकी आत्मा का गुण ही बन जाता है। टेप से या मोबाइल से pratikraman सुनने वाला सम्यक क्रिया की क्या आराधना करेगा। स्वयं याद किए हुए pratikraman में यथा योग्य वंदन, विनय क्रिया आदि का प्रयोग होता है, उसमें क्रिया का बहुमान होता है। क्रिया के बहुमान से क्रिया में विशुद्धि होती है। जितना क्रिया में व्यक्ति स्वयं संलग्न होता है उतनी चित्त की एकाग्रता होती है और क्रिया भावपूर्ण हो जाती है, और जो भावपूर्ण क्रिया होती है वो अवश्य फलप्रद बनती है।
pratikraman का जो फल स्वयं याद करने से प्राप्त होता है या अन्य जनों से विधि पूर्वक सुनने से प्राप्त होता है, वो टेप से या मोबाइल से सुनने से होना संभव नहीं है, क्योंकि टेप या मोबाइल बजता रहे, उपयोग दूसरी ओर रमता रहे और भाव उल्लास दशा नहीं आए तो pratikraman का विशुद्ध विशुद्धि रूप फल कैसे प्राप्त होगा। जब स्वयं क्रिया करते हुए उपयोग लगाते लगाते भी मन इधर उधर दौड़ जाता है तो टेप तो पर वस्तु है, वहाँ मन कैसे टिकेगा। सबसे बड़ी बात तो आराधना की है। टेप या मोबाइल के माध्यम से भावपूर्ण आराधना संभव नहीं लगती है। इसलिए pratikraman याद करने में समय की बर्बादी नहीं है, किंतु सत्क्रिया की जीवंतता है। अब जानते हैं कि सामायिक और pratikraman के पाठ हिंदी में क्यों नहीं है। तो सामायिक के समस्त पाठ और pratikraman के अधिकांश पाठ अर्धमागधी भाषा में है। ये बात सही है कि उन पाठों का अर्थ सभी के समझ में नहीं आता है। उन पाठों को याद करना बहुत कठिन मालूम पड़ता है, परंतु उन्हें हिंदी में याद करना भी सरल नहीं है। समझना और बात है और कंठस्थ करना और बात है। एक हिंदी कविता को भी कंठस्थ करने में कुछ श्रम पड़ता है। pratikraman में कहीं हिंदी दोहे हैं, परंतु उनका आशय भी कितने जन या कितने लोग समझते हैं। जहाँ तक समझने की मनस्थिति न हो, जिज्ञासा बुद्धि जागृत न हो, वहाँ तक समझा नहीं जा सकता है। मूल पाठों को छोड़कर उनके अनुवाद को याद करने से और उनके माध्यम से धार्मिक क्रिया करने से न पाठों में एकरूपता रह सकती है और न धर्म क्रिया में, क्योंकि अलग अलग भाषा वाले अपनी अपनी भाषा में उन पाठों का अनुवाद करेंगे। फिर अनुवादकों में भी प्रतिस्पर्धा जागेगी, अपनी अपनी ओर से किए गए अनुवाद को महत्वता दी जाएगी, दूसरे के अनुवाद को रद्द किया जाएगा। इस होड़ा होड़ में धर्म क्रिया की विधि की भी दुर्दशा होगी। मूल पाठ से धर्म क्रिया करने में सभी भाषा भाषी जनों की क्रिया में एक रूपता बनी रहेगी। अतीत के करोड़ों साधकों ने इन पाठों से साधना की है। वर्तमान में हम भी इन्हीं पाठों से आराधना करते हुए उस एक रूपता को संभाले हुए हैं। स्वयं TIRTHANKAR भगवान जब दीक्षित होते हैं तब करेमी भंते के पाठ के अंश रूप ही सव्वम अकरनिज्जम सावज्जम जोगम पचक्कामी इस सूत्रांश से चारित्र की प्रतिज्ञा स्वीकार करते हैं। इस प्रकार गणधरों और TIRTHANKAR भगवंतों के द्वारा उच्चारित पाठों से धर्म आराधना करके अपनी धर्म आराधना में गौरव की अनुभूति कर सकते हैं। इन मूल पाठों को छोड़ देने से आवश्यक सूत्र की व्यवस्थित क्रिया प्रणाली नष्ट होने की आशंका रहती है, इसलिए हमें इन मूल पाठों का परित्याग करना नहीं चाहिए। मूल पाठों का याद करना भले ही कठिन हो, परंतु उनके याद करने से धीरे धीरे स्मृति का परिमार्जन होता है, उच्चारण की शुद्धि होती है और स्वाध्याय का लाभ मिलता है। उनका अर्थ देखते रहने से धीरे धीरे उन शब्दों के भाव भी स्पष्ट हो जाते हैं और बार बार अर्थ देखने से, चिंतन करने से उन शब्दों के अर्थ गौरव का भान होता है। उन शब्दों में कितना कितना अर्थ समाया हुआ है ये भी स्पष्ट होने लगता है। फिर शब्द के बोलने पर अर्थ भी व्यक्त होने लगता है। इसलिए श्रम से घबराना नहीं चाहिए और मूल पाठों को सुरक्षित रखते हुए हमें अपनी प्राचीन संस्कृति की सुरक्षा करनी चाहिए। अब जानते हैं कि मन की एकाग्रता न रहे तो बिना मन लगे धर्म क्रिया करने से क्या मतलब है। तो इसका जवाब ये है कि यदि मन लग जाता और मन चंचल नहीं होता तो साधना की क्या आवश्यकता थी। अनपढ़ बच्चे को ही पढ़ने के लिए पाठशाला में भेजते हैं, वो नहीं जाना चाहता है तो फिर भी उसे ज़बरदस्ती पढ़ने भेजा जाता है। वो वहाँ पहले तो बिना मन से ही बैठता है, अध्यापक जबरन उसे पढ़ाते हैं, समझा कर पुचकार कर उसका मन लगे ऐसा प्रयत्न करते हैं और धीरे धीरे उस बालक में पढ़ने का पढ़ने की रुचि जागृत हो जाती है और वो मन लगाकर पढ़ने लग जाता है। इसी प्रकार से साधना में भी पहले पहल मन नहीं लगता। साधना में मन नहीं लगे और साधना करने के लिए बैठे तो वो साधना वृथा नहीं जाती या व्यर्थ नहीं जाती। बिना मन लगे भी अभ्यास किया जाता है। यदि कोई व्यक्ति सोचे कि मन लगेगा तभी दुकान पर बैठूंगा तो उसकी क्या दशा होगी। ऐसे ही साधना के विषय में भी समझना चाहिए। मन चंचल है, निरंतर मोह कर्म का उदय चल रहा है, कर्म प्रकृतियां सत्ता में है, इसलिए जब उदय में आती है तो योग चंचल हो उठते हैं। परंतु उस समय भी साधना करते रहने से साधना का अभ्यास तो होता ही है और उन कर्मों के अनुसार क्रियाकलाप में नहीं लगने से पुनः वैसे नए कर्मों का बंध नहीं होता। कर्म के क्षयोपशम की यही प्रक्रिया है, अर्थात उदय में आए हुए को भावना के बल से नष्ट करना और जो उदय में नहीं आया हो उसे धर्म के अभ्यास से दबाना, ये पुरुषार्थ है। इसलिए मन नहीं लगने का बहाना बनाकर साधना का परित्याग करना ठीक नहीं है। बच्ची को रोटी बेलना याद नहीं है। अगर वो यूं ही कहती रहे कि मुझे बेलना याद नहीं है या मुझे बेलना नहीं आता है इसलिए मैं नहीं बेलूँगी, तो वो रोटी बेलना कब सीखेगी? तो क्या माँ उसके साथ ज़बरदस्ती नहीं करती? ऐसे ही मन के साथ भी हमें ज़बरदस्ती करनी पड़ती है। इस प्रकार अभ्यास की आवश्यकता निरंतर बनी हुई है। बहती हुई नाली बहती है, उसे मोड़ना हो तो श्रम करना पड़ता है। इसी प्रकार मन बाहर में अधिक रमता है। टीवी के रंगारंग में, रंगारंग कार्यक्रम में उसे विशेष रस आता है। उसे मोड़ने में, साधना में लगाने में श्रम लगता है। किसी भी क्षेत्र में अभ्यास का महत्व है ही। अब जानते हैं कि सामायिक आदि क्रियाएं विधि पूर्वक करने की क्या आवश्यकता है। तो कोई भी काम विधि से किया जाता है तो उसका महत्व बढ़ जाता है। चलते फिरते भी खाना खाया जाता है, उससे भी पेट भरता है, परंतु रोज कोई ऐसे नहीं खाते हैं। विधि पूर्वक खाने में निश्चिंतता रहती है और वो भोजन की व्यवस्थित प्रणाली मानी जाती है। व्यवस्थित भोजन करने वाल करने वाले को सभ्य माना जाता है। इसी प्रकार अविधि से सामायिक के रूप में संवर होता है, परंतु उसकी भी कुछ विधि है जो स्वल्प है और सामायिक की विधि विशिष्ट है। विधि पूर्वक सामायिक करने में सामायिक का बहुमान होता है और उससे सामायिक के फल में विशेषता आती है। किसी व्यक्ति को गुरु से स्वर्ण बनाने की विधि प्राप्त हुई। उसमें धातु में अमुक क्रम से अमुक वनस्पति डाली जाती थी। उसने पहली बार तो क्रम पूर्वक ही सब वनस्पतियाँ डाली और सचमुच में सोना बन गया। वो सोना कुछ दिन तक चला, फिर खत्म हो गया। तब पुनः सोना बनाने का उसका मन हुआ, परंतु उसने स्वर्ण बनाने की विधि लिखी नहीं थी। स्मृति दोष से वनस्पतियों के क्रम में भूल हो गई। दूसरी बार उसने उतनी ही मेहनत की, परंतु सोना नहीं बना, क्योंकि वो विधि भूल गया था। एक दूसरे उदाहरण से जानते हैं, जैसे कि घी, शक्कर, आटा तीनों है, हलवा बनाना है, परंतु हलवा बनाने की विधि याद नहीं है तो हलवा कैसे बनेगा? हलवा बनाने की विधि भी याद है, परंतु कुछ नया करने की सूझ हो और क्रांति के नाम पर विधि को उलट पुलट कर दे तो भी हलवा नहीं बन सकता। इसी प्रकार किसी को सामायिक की विधि याद नहीं है तो वो सामायिक नहीं कर पाता है। जिसे सामायिक विधि ज्ञात है, परंतु प्रमाद कुछ नया करने की झक, क्रांतिकारिता आदि कारणों से विधि नहीं करता है तो उसे स्वर्ण सिद्धि वाले के समान ही फल की न्यूनता होती है। विधि पूर्वक की गई धर्म क्रिया का फल भी विशेष होता है।
अविधि से क्रिया करने का प्रायश्चित आता है, विधि पूर्वक क्रिया करने का प्रायश्चित नहीं आता है। तो ये थे सामायिक और pratikraman से संबंधित कुछ एक प्रश्न। आज का प्रश्न है कि कितने लोग सामायिक भी करते हैं, pratikraman भी करते हैं और चौदह नियम भी लेते हैं, कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।